पे चलेंगे, पोएंट समझाएगे आपको और ये नौलेज लेना आपको लिए बहुत जरूर गी The word, sonnet comes from the Italian word soneto, soneto word Italian है जहां से निकला है which means a small or little song आप ले रहे, जिसका मतल चोटा सा गीत कोई It's a 14 line small poem written in iambic pentameter, 1 meter होता है, poetry लिखने के होते हैं, तो उसमें iambic pentameter में लिखी जाने वाला होता है Each line has 10 silvers, एक line में 10 silvers होते हैं, sound की smallest unit को silvers बोलते हैं, right, तो उसमें लिखी हुए है But generally sonnets have different categories based on the rhyme scheme they follow, तो rhyme scheme अलग लग follow करते हैं, poets, तो इसलिए category different बन जाते हैं, कहीं different categories में sonnet लिखे जाते हैं Shakespeare का अलग अंदाज है Text बढ़ते हैं, पर अगे point पर बढ़ते हैं Not marble nor the gilded monuments, O princes, shall outlive this powerful rhyme, but you shall shine more pride in these contents, than unswept stone be smeared with slattish shine So, आप देखने हैं, princes, princes के statues Word meaning, gilded means covered with golden plate या gold plate, gold की या gold जैसी plate से covered Outlive means live longer, contents means verses subject matter, जो point की विशे बस्तू है, verses है Be smeared means made dirty, गंदा कर देना, जैसे कीचर से या किसी भी चीज से Slutis होता है, fake less, changeable, जो बदलता है character जिसका, जो tickiner है Slutis, woman के साथ, woman को वेते हैं, जो जिसका character loose होता है किसी के प्रती भी वाफादार नहीं होती Monument is a statue, building or other structure, erected to remember an important person or event Monument race किये जाते हैं, build किये जाते हैं, राजाओं के द्वारा, government के द्वारा किसी मुख्या घटना को याद रखने के लिए, हमेशा भी से के लिए याद रखने, commemorate करना, remember करना, या किसी महान योधा का statue होता है, राजकमार का, राजा का, जैसे King Ozymandias का statue आपने देखा था, जो वेगिस्तान में टूटा हुआ पड़ा था, ये monuments ही होते हैं, यादगार में होते हैं, और erect करना होता है, build करना, Shakespeare says that the statues and monuments are usually made up of stone, आम तोर पे stone के बनते हैं and steel के बनते हैं, they are sometimes gilded to enhance their beauty, कही बार इंपे पर्त चटा दी जाते हैं a plate चटा दी जाते हैं, इनकी beauty को बढ़ाने के लिए, enhance करने के लिए and also to avoid the ravaging effect of time और वक्त की जो विनाशकारी शक्ती होती है, जो बरबादी करता है वक्त, उससे बचने के लिए, ये gilded करते हैं He has expressed love for his friend in his several sonnets, और कभी ने, कभी भी है कोई ये dramatist अपने, नाटकार, Shakespeare, कभी ताव भी लिखते हैं, तो इनोंने अपने फ्रेंड के प्रती अपना प्यार व्यक्त किया है, है, several sonnets, में कई sonnets, true love के बारे में दिख्के हैं, here also he does so, यहां पे भी अपना प्यार, अपनी appreciation, अपने फ्रेंड के प्रती, Earl of South Hampton के प्रती व्यक्त करता है कभी, और कहता है कि उसकी verses में उसकी appreciation, उसका प्यार जो अपने फ्रेंड के प्रती है, चिर्साई है, हमेशा तक जियेगा, यह monuments, यह statue सारे बरबाद हो जाएंगे, जब तक दुनिया चलेगी, तिल डूमस्टे, डूमस्टे परलेगा दिन आएगा, जब सारी धर्ती खत्म हो जाएगे, इंसान खत्म हो जाएंगे, कोई भी जीव पापकी नहीं बचेगा, तब तक उसकी verses जीवित रहेंगी, एक generation, दूसरी generation को देती रहेंगी verses, चलती रह किसी भी तरह से लिखी गई हो, आज भी देख लो, शेक्सपियर को का पीरिड जो था, कब था, देख लो, 15th century, 16th century, 16th century मेरा, तो आज भी इतने वर्षों तक पोह में चल गई हैं, और हम सब याद करते हैं, शेक्सपियर को, Here also it also speaking about his strong belief for durability of his powerful verses, अपनी शक्तिशाली, शक्तिशाली इसलिए कि effect करती हैं, दिल को छू लेती हैं, आदमी को सोचने पर मजबूर करती हैं, इसलिए powerful हैं, यह जो powerful verses हैं, इनकी durability कि कब तक ही चलेंगी, उमर जो होती हैं कि, Strong belief अपना पका विश्वास व्यक्त करते हुए, और अपने दोस्त के प्रतीद, अपना प्यार, अपनी प्रशंसा व्यक्त करते हुए, He begins the poem by saying that, वो अपनी कविता को सुरू करते हैं, that neither statues made of marble stone, ना तो marble stone के पत्थर के बने हुए statues, nor monuments of the princes, और ना ही monuments जो princes के हैं, यादगार में बने statues हैं, buildings हैं, जैसे ताज महल भी तो building ही है, with gold plate, और gold plate से उपर पर्ट चड़ी उनकी, shall live longer than his powerful poetry, यह सब उसकी powerful poetry से अधिक समय तक नहीं रहेंगे, तो powerful poetry उसकी हमेशा तक है, यह पंक्तिया आप देख सकते हैं, आपे, nor marble, marble के बने हैं, ना gilded monuments of princes, राजमारवेश आउटली means live longer, this powerful rhyme, powerful rhyme से अधिक नहीं चलेंगे, but you shall shine more bright in these content, in verses में, तुम अधिक चमकीले होंगे, चमकोगे, जीवित्र होंगे, then unswept stone, be smeared with sluttish time, unswept, sweep करना होता है, saap करना, जाडू मारना जैसे होता है, unswept, जिसको कदी, जिस पे कभी गर्द तक नहीं हटी, जाड़ा को पहुचा नहीं गया जैसे, stones पे गर्द चड़ जाती है, बिस में गंदे हो जाते हैं, उस पे कोई फैक देता है, कुछ कई बार की चड़, या कुछ भी किसी भी चीज से गंदे हो जाते हैं, और देखते हैं, और कभी अपना पॉइंट सावित करता हैं, अपने भी तरग देखें, कि उसकी वर्सी जीवित रहेंगी लोगर तक, अथिक समय तक, जो स्टेचूस बने हुएं मॉनुमेंट से इन से या थी, इस फैंड विल साइन मॉर्ड ब्राइट लिए उसकी रखवाली नहीं की गई, परवाली की गई, देख रहें नहीं होती जिन स्टेचूस की, कि डर्टी बाइ फिल्थी एंड अंटाइटीड है, और वाक्त उसे गंदा कर देता है, सीलन होती है, महाश्यर होती है, हवावामें कुरोड होती है चीज, मैटल की बनी हुई या जो पर्थ चड़ी होती सोने की वो कुरोडिंग उसमें प्रोसेस होती है, कि कहीं वो जंग लग जाते हैं, नमी की बज़े से, औक्सीजन की प्रिजेंस में, तो ये चीजें वाक्त के साथ साथ कम होती चली जाती है, प्रतु कभी की जो प्रसंसा है, उसका प्यार है अपने दोस्त के प्रती, उस दैब रहेगा, हमेशा रहेगा, दोसे रहेगा, प्रतु का प्रभाव जाता है, धीरे होता है, पता भी ना लगता आदमी को, सदियों में दिखाई देता है पर वो, शोर होता है, वक्का होता है, धीरे होता है, वक्त के गुजरने के साथ साथ, But his verses are powerful enough to keep the memories of his friend alive in his powerful rhymes forever प्रन्तू उसकी verses powerful हैं, इतनी शक्तिशाली हैं कि उसके अपने फ्रेंड की यादगारों को जीवत रखेगी सदय जब तक धर्ती पे प्राणी हैं, हम सब हैं नाइदर सेचू उसमेड उसमेड नाइड गिल्डिद वनुमेट सफिंसे शेली फार लोंगर ताइम तो आपके पास मेरबान है वक्त खूब आपको खुशियां दे रहा है और दूसरे पर वो छहीन भी लेता है तो वक्त का कहर जो बर्बता है जो दुनिया पे इंसानों पे हम सब पे गिरता है उसको कोई अंदाजा नहीं लगा सकता कि कब क्या हो जाएगा किसी भे महरबान है किसी के घर को लूट लेता है वक्त उजार देता है तो वक्त से तो डरके ही रहना होता है तो वो रेवजिंग इफेक्ट इसलिए गहा है वपादार नहीं है आपके घर में महरबानी है वक्त की और खुदाना खासता ऐसा हो जाएगा कुछ ट्रैजिक हो जाता है किसी घर में तो उसके खुशियत साथी छिन जाती है तो यह पावर वक्त की होती है वक्त टिकता नहीं है एक ज़्यार किसी का मीत नहीं है किसी का दोस्त नहीं है वक्त और आप भले ही जैसे ये स्लाटिस मैंने कहा था कि एक गूमन के लिए माना जाता है जो किसी के प्रति वफादार नहीं होती तो वीडियो लेक्चर वन एंड्स अफ येर बहुत जल्दी तूसरा लेक्चर ले गयाता हूं थोड़ा अराम कीजिया भी तिल दन, have a nice day, thank you